नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम CA Rajender Arora है। दोस्तों, आज इस लॉकडाउन पीरियड में हम फिर एक बार आपसे मिले हैं हमारे इस YouTube channel के द्वारा। मैं अपने घर से ही रिकॉर्ड कर रहा हूं और इसमें मेरी मदद मेरा बेटा एकम अरोड़ा भी कर रहा है। Thank you Ekam for helping me in this. Friends, आज जो टॉपिक है, हम लोग एक रेलेवेंट और बड़े अभी जो प्रेजेंट बहुत ज़्यादा उस पर रिपल इफेक्ट आ रहे हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं। पिछले 2-3 दिन से काफ़ी लोग मुझे फ़ोन कर रहे थे, मैसेज कर रहे थे और पूछ रहे थे कि ये एक Advance Ruling है Clay Craft प्राइवेट लिमिटेड के केस में Rajasthan authority for advance ruling के द्वारा, इसमें डायरेक्टर remuneration पर GST की बात की गई है रिवर्स चार्ज में, तो मेरा क्या ओपिनियन है, मैं क्या सोचता हूं। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाया जाए। वीडियो बनाने के लिए मैंने थोड़ी सी रिसर्च की, तो ऑफकोर्स मुझे याद आया गया कि ये 20 फरवरी 2020 की क्ले क्राफ्ट की Advance Ruling है, लेकिन इससे पहले भी एक Advance Ruling आई है, वो Alcon consulting engineers private limited की है और 25 सितंबर 2019 को आई थी, Karnataka authority for advance ruling के द्वारा दी गई थी। इनफैक्ट मैं ये कहूंगा कि जो क्ले क्राफ्ट वाली Advance Ruling है उसका जन्मदाता एल्कॉन इंजीनियर्स कंसल्टिंग इंजीनियर्स ही है, क्योंकि क्ले क्राफ्ट ने अपने एप्लीकेशन में जो एडवांस रूलिंग अथॉरिटी के सामने प्रेजेंट की उसमें उन्होंने कहा कि हमें ये क्वेश्चन पूछने की जरूरत इसलिए पड़ी कि ये जो एल्कॉन कंसल्टिंग इंजीनियर्स की एडवांस रूलिंग है इसने हमें डाउट में डाल दिया। अब दोनों एडवांस रूलिंग्स में जजमेंट ये आया कि जो डायरेक्टर remuneration है, जो भी होल टाइम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स हैं, जो भी डायरेक्टर्स हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर है, उनकी जो remuneration है उस पर entry number 6 13/2017 central tax rate notification के द्वारा रिवर्स चार्ज में टैक्स काटना है, मतलब खुद से कंपनी को या बॉडी कॉर्पोरेट को जमा कराना है। अब इस बात के लिए मुझसे लोग पूछ रहे हैं कि क्या मेरा व्यू है। दोस्तों, पहली बात तो मैं ये कहूंगा कि वर्तमान में ये Advance Ruling सिर्फ उन्हीं एप्लीकेंट्स के ऊपर एप्लीकेबल है जिन्होंने इसको सॉर्ट किया है। इसका मतलब क्ले क्राफ्ट प्राइवेट लिमिटेड और Alcon consulting engineers private limited के ऊपर ही रिस्पेक्टिवली ये दोनों एडवांस रूलिंग्स एप्लीकेबल है या उनके जुरिस्डिक्शनल ऑफिसर्स के ऊपर, बाकी किसी के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं इन एडवांस रूलिंग्स के परसुएसिव वैल्यू है। कहीं ना कहीं इस बात से हमें यह पता लगता है कि अथॉरिटीज फॉर एडवांस रूलिंग क्या ओपिनियन फ्रेम कर रही है, डिपार्टमेंट क्या ओपिनियन फ्रेम कर रहा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि सर्विस टैक्स में भी सिचुएशन कुछ ऐसी ही थी, डायरेक्टर remuneration पे की जाती थी, रिवर्स चार्ज का मैकेनिज्म वहां पर भी था। तो मैंने कुछ पन्ने खंगाले, मेमोरी लेन में वापस गया तो दो बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट मुझे मिले। एक सर्कुलर मिला CBIC का सर्कुलर नंबर 115 31 जुलाई 2009 का सर्कुलर था, वो इशू हुआ है, डिपार्टमेंट ने किया है। और एक CSTAT Aurangabad bench का जजमेंट मिला मुझे Allied Blenders and Distillers Private Limited के केस में। इन दोनों जजमेंट्स, इस CSTAT के जजमेंट और इस सर्कुलर में कहानी कुछ और ही है। जो आज एडवांस रूलिंग अथॉरिटीज कह रही हैं उससे अलग कहानी है, उससे विपरीत कहानी है। इन दोनों के बारे में बताऊंगा और जो मैं अपना व्यू बताऊंगा वो मैं सिर्फ यही कहूंगा कि एट प्रेजेंट सिचुएशन जो है, वर्तमान में कोई बेंचमार्क हमारे पास नहीं है, लेकिन मैं इस CSTAT के जजमेंट और सर्कुलर को कहीं ना कहीं बहुत अच्छे से बेस बना सकता हूं अपने भविष्य को निर्धारित करने के लिए, क्योंकि भूत जो है वो कहीं ना कहीं भविष्य का निर्माता ही होता है। तो भूत में, पास्ट में ये सब बातें CBIC नहीं सर्कुलर 115 में कहीं, सर्कुलर 115 31 जुलाई 2009, उससे पहले CSTAT judgement में जो एप्लीकेंट ने जो फैक्ट्स प्रेजेंट किए वही क्ले क्राफ्ट ने एग्जैक्ट फैक्ट्स प्रेजेंट किए। क्ले क्राफ्ट और जो Allied Blenders and Distillers Private Limited में लगभग सिमिलर फैक्ट्स थे। उन्होंने कहा कि मैं इन डायरेक्टर्स का फॉर्म 16 इशू करता हूं, section 192 of income tax act में TDS काटता हूं, PF का कंप्लायंस करता हूं, फॉर्म 32 में MCA को जो फाइल किया है उसमें अपने एम्प्लॉइज के रूप में इनको दिखाया हुआ है और इनको सिटिंग फीस नहीं देता, इनको remuneration देता हूं। सिटिंग फीस से ये नजर नहीं आता, ये नजर आता है कि वो क्या ओकेजनली मेरे यहाँ आते हैं और सिर्फ मीटिंग्स में पार्टिसिपेट करते हैं और सिटिंग फीस लेते हैं। ऐसा नहीं है, मैं उनको पूरी तरह से सैलरी देता हूँ, remuneration देता हूँ और मैनेजमेंट फंक्शंस में वो पार्टिसिपेट करते हैं, ना कि वो ओकेजनल कोई डिसीजंस में पार्टिसिपेट करते हैं। तो CSTAT ने इन फैक्ट्स के बेसिस पे ये जजमेंट दिया कि यहाँ पर ये फेवर में दिया कि इसके ऊपर रिवर्स चार्ज में GST, I am sorry service tax उस समय नहीं लगना चाहिए। सिमिलर सर्कुलर 115 नंबर 31 जुलाई 2009 का CBIC ने इशू किया। उन्होंने दो बातें क्लेरिफाई की कि भले ही आप managing director slash directors within bracket whole time और independent, managing director slash director within bracket whole time और इंडिपेंडेंट को कमीशन दे रहे हैं, लेकिन ये कमीशन कमीशन का नाम है, कमीशन नहीं है, तो इस कमीशन को हम बिजनेस ऑक्सिलरी सर्विसेज में ट्रीट नहीं करेंगे, इसके ऊपर GST service tax नहीं लगना चाहिए। दूसरा उन्होंने क्लैरिफाई किया है सर्कुलर में कि अगर आप कोई कंसल्टेंसी के नाम पर भी फीस दे रहे हैं, remuneration दे रहे हैं, सैलरी दे रहे हैं अपने होल टाइम डायरेक्टर या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, मैनेजिंग डायरेक्टर या डायरेक्टर्स को, तो भी ये कंसल्टेंसी नहीं है, बेसिकली एक मैनेजमेंट फंक्शन को पार्टेक करने का remuneration है, सैलरी है, तो इसको भी हम सर्विस टैक्स में इंक्लूड नहीं करेंगे। लेकिन उन्होंने साथ साथ ये भी क्लैरिफाई किया कि अगर कोई एडिशनल कंसल्टेंसी या सर्विस प्रोवाइड की जा रही है बाय the director और मैनेजिंग डायरेक्टर, तो उसके लिए अगर आप सेपरेट फीस देते हैं तो वो सर्विस टैक्स में चार्जेबल जरूर होगी।
वर्तमान में कोई मेरे पास बात कहने का लॉजिक, कोई रीजन नहीं है। सिर्फ इतना ही कहूंगा कि भूत से भविष्य में रास्ता बनता है। पास्ट में ये बोला गया है कि इन पर ना रिवर्स चार्ज में ना फॉरवर्ड चार्ज में कोई GST या सर्विस टैक्स, उस समय सर्विस टैक्स था, नहीं लगना चाहिए। तो मुझे लगता है भविष्य में भी इन पर सर्विस GST नहीं लगेगा। मैं सरकार से रिक्वेस्ट करूंगा कि कम से कम इस मैटर को क्लैरिफाई करें बहुत जल्दी, क्योंकि बहुत सारी छोटी छोटी कंपनियां हैं जो वैसे GST में रजिस्टर्ड नहीं है, लेकिन अगर रिवर्स चार्ज पे करना पड़ गया एंट्री नंबर 6 13/2017 CTR के द्वारा, तो उनको कंपलसरी सेक्शन 24 में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ जाएगा, जो कि उनके लिए अनड्यू हार्डशिप होगा। मैं कहूंगा कि इस बात को लिटिगेशन में जाने से पहले, डिस्कॉर्ड बनने से पहले, एक प्रॉब्लम बनने से पहले, डिपार्टमेंट और असेसी के बीच में एक लॉगर्स हेड में आने से पहले क्लैरिफाई कर दें। नहीं तो ऑफकोर्स मैं समझता हूं कि ऑनरेबल हाई कोर्ट कहीं ना कहीं किसी भी स्टेट में इस बात को बहुत अच्छे से क्लैरिफाई करेंगे और in the interest of justice वो पॉजिटिव जजमेंट ही देंगे। मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है on the basis of the past issues which we have discuss. So मैं आशा करता हूं कि आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगेगा और आपको जो एट प्रेजेंट डाउट्स हैं आपके, वो कहीं ना कहीं कुछ हद तक क्लैरिफाई करेगा। Thank you very much for this friends.